यदि आप किसी समस्या में फंसे हुए हैं और आपको पता नहीं चल रहा है कि आपको क्या करना चाहिए, तो आप अगर चाहते हैं कि आखिर जो नेक्स्ट स्टेप होगा वो क्या होगा, तो आप comment करके अपनी समस्या जो है सामने रख सकते हैं। मेरा प्रयास रहेगा कि इसी तरह से आपके भी सवाल का हम जवाब दें। यहाँ पर एक पिता के बड़े भाई नहीं दे रहे जमीन में हिस्सा, पिता के जो बड़े भाई हैं वो जमीन में हिस्सा नहीं दे रहे हैं, क्या करेंगे? कह रहे हाय सर, मेरे पापा तीन भाई हैं और मेरे पापा सबसे छोटे हैं, लेकिन जमीन लेने के टाइम में पापा नाबालिग थे, अब उसमें हिस्सा नहीं दिया जा रहा, क्या करें? तो मैं आपको बता दूं कि अगर जो एक तरह से कोई ज्वाइंट में यहाँ पर अगर ज्वाइंट अगर है, ठीक है, तो ज्वाइंट परिवार है और परिवार ज्वाइंट है। अब यहाँ पर क्या हो गया, प्रॉपर्टी को खरीदा गया, जमीन को खरीदा गया। अब जमीन में जो है मान लेते हैं जो एक और भाई है उसको हक जो है कानूनी रूप से नहीं दिया जा रहा, जबकि ये तीन भाई के जो पिता थे उनके द्वारा जमीन खरीदा गया था, ठीक है, यानी प्रॉपर्टी जो है एक तरह से ज्वाइंट में खरीदा गया था, पिता के द्वारा खरीदा गया था। तो, तो उस केस में आज जो है कानूनी अधिकार जो व्यक्ति है उस परिवार का सदस्य है, ज्वाइंट फैमिली का अगर कोई सदस्य है तो उसको मिलेगा। रही बात हम आपको बता दें कि अगर कोई बड़ा भाई है और वो बड़ा भाई है और वो एक तरह से परिवार से जो है इनकम से कमाया और खुद के नाम, अगर परिवार में बंटवारा नहीं हुआ है, खुद के नाम से अगर प्रॉपर्टी खरीद ली तो भी जो है छोटा भाई दावा कर सकता है। तो कहीं ना कहीं इसमें विकल्प आपको करना क्या है कि अब उस पे आप भी अपना दावा जो है, यानी सिविल कोर्ट में केस फाइल करके उस पे अपना टाइटल का दावा, मालिकाना हक होने का दावा जो है संपत्ति का एक तरह से कर सकते हैं और ये रख सकते हैं कि ये ज्वाइंट प्रॉपर्टी है और ज्वाइंट प्रॉपर्टी एक तरह से होने के बावजूद जो है हमको, हमारे पिता को शेयर जो है नहीं दिया जा रहा है। अब उस व्यक्ति को नोटिस जाएगा, पूछा जाएगा कि देखें ज्वाइंट प्रॉपर्टी है, आप क्यों नहीं दे रहे हैं शेयर, आखिर जो प्रॉपर्टी है वो ज्वाइंट अगर है तो आखिर आप उनको क्यों नहीं दे रहा है, क्या कारण है हक नहीं दे रहा है, ठीक है। तो ये सवाल तो एक तरह से पूछना लाजमी है, उसको भी जवाब देना पड़ेगा कि वो क्यों नहीं दे रहा। अब रही बात कि वो अगर ये एक तरह से उनको भी प्रूफ करना पड़ेगा कि ये जमीन जो खरीदा गया आप अपने से खरीदें, अपने कमाई से खरीदें, जो आप इसमें हक नहीं दे रहे हैं, कमाई से खरीदे तो प्रूफ दीजिए कैसे खरीदे, क्या था इनकम का स्रोत। अगर परिवार के जो है एक तरह से परिवार का जो ज्वाइंट प्रॉपर्टी है, पैतृक संपत्ति है, उसके कमाई से भी आप अगर प्रॉपर्टी को खरीद लिया अपने नाम पर तो वो भी गलत है, उसमें भी आपको कानूनी तौर पर हक देना पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं जो छोटे भाई है उसका कानूनी अधिकार है और वो अपना अधिकार जो है वो हासिल कर सकता है, ले सकता है।
अगला है कि यदि पति के पति ने पत्नी के नाम से खरीदा मकान तो क्या है कानूनी अधिकार? मैं विधवा महिला हूं और मेरी उम्र सत्तर साल का, मेरे पति द्वारा मेरे नाम पर मकान खरीदे हैं। मेरे पति की मृत्यु हो गया है, मेरा बड़ा लड़का, बड़ी बहू, उनका बेटा मेरे साथ गाली गलौज एवं घर से निकालता, जबकि मकान मेरे नाम पर है। मैं अपने बड़ा बेटा और पोता को घर से निकालना चाहता हूं, तो उसके लिए हाईकोर्ट में अपील कैसे करना होगा? देखें, अगर यहाँ पर आपके नाम मकान है, है ना, आपके नाम पर अगर है ना, नाम पर मकान है, तो इस पे पूरा पूरा आपका अधिकार है, पूरा पूरा कानूनी अधिकार है। तो आप चाहें तो एसडीएम जो है, एसडीओ के पास आप जो है आवेदन देकर केस फाइल कर सकते हैं और अपनी समस्या रख सकते हैं। ठीक है, ये हो सकता है कि इस आ, कोई प्रक्रिया निकले उसके लिए। और रही बात यहाँ पर घर से निकालने की, तो आप जरूर निकाल सकते हैं, इसलिए आपका इस पे कानूनी अधिकार है। अगर आपके जो बेटे हैं और बहू हैं, अगर वो आपको परेशान कर रहे हैं, तंग कर रहे हैं, तो आप चाहें तो घर में अपना आप, आपका घर है, अपने घर में आप रख सक, रह सकते हैं। और जो बेटा बहू है उसका जो उनके पिता का कुछ पैतृक संपत्ति अगर होगा तो उन पे कानूनी उनका अधिकार बनेगा। ये मकान अगर अर्जित है, आपके नाम पर है, आपके नाम खरीदा गया है, ठीक है, आपने ये मेंशन किया है कि ये खरीदे गए हैं, तो इस पे सिर्फ अभी जब तक आप जीवित हैं कानूनी तौर पर आपका अधिकार है। और आप कभी भी जो जो भी आपके वंशज हैं, बेटे हैं, बेटी हैं, जो भी है, पोते हैं, बहू है, सबको चाहें तो घर से निकाल सकते। और रही बात हाईकोर्ट में अपील करने की, पहले आप ये प्रक्रिया करें, बाद की बात है, यानी आप चाहें तो हाईकोर्ट जो है जाने की जरूरत नहीं है, पहले आप सिविल कोर्ट जाएंगे, ठीक है, सिविल कोर्ट में जो भी संबंधित मामले हैं उसको दर्ज कराएंगे ताकि जो है केस फाइल करेंगे। और रही बात यहाँ उससे पहले, ताकि जो अधिकारी हैं उनके पास कंप्लेन करें कि आपके साथ गलत हो रहा है, आपको घर से एक तरह से भगाया जा रहा है और आपकी उम्र जो है कहीं ना कहीं सत्तर साल है, आप कहाँ जाएंगे, परेशान कर रहे हैं, गाली गलौज कर रहे हैं, मारपीट कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं उस पर जो है कार्रवाई की जाएगी। जमीन बेचने के बाद जमीन को वापस कैसे प्राप्त कर सकते हैं? सर, हम जमीन बेच चुके हैं, उस पे मेरा ही कब्जा चालीस साल से, अभी चालीस साल बाद वो थाना में कंप्लेन किया, जमीन की मांग कर रहा है। देखें जमीन अगर ये देखें, जमीन ये आप बेच दिए, ठीक है, बेच दिए, अब इसकी रजिस्ट्री भी हो गई, रजिस्ट्री भी एक तरह से हो गई, हो गई। तो जिस दिन रजिस्ट्री अगर हो गई, यहां पर आपका जो है एक तरह से अधिकार खत्म हो गया।
अधिकार जो है वहां पर खत्म हो गया। अब है कि 40 साल से आप कब्जा में रहें या 100 साल से आप कब्जे में रहें, ये जमीन आपको वापस देनी होगी। अगर रजिस्ट्री हो गया है तो, रजिस्ट्री नहीं हुआ है, किसी प्रकार का कोई सेल डीड नहीं बना है, सिर्फ आप पैसा ले लिए हैं, तब तो आप जमीन चाहेंगे देना तो दे सकते हैं, नहीं देना आपके मन के ऊपर डिपेंड करता है। कोई कुछ नहीं कर पाएगा, कितना भी कोई कंप्लेन कर ले, जमीन जो है आपसे नहीं ले सकता है। लेकिन अगर आपके पूर्वज, आपके पिता, आपके दादा के द्वारा ये जमीन पहले बेच दिया गया है, उसकी रजिस्ट्री हो गई है, तो आपको वो जमीन जो है कानूनी तौर पर खाली करना ही होगा। सवाल है कि खतियानी जमीन दादा और दादा के भाई के नाम है, है ना। कह रहे सर खतियानी जमीन मेरे दादा और उनके भाई के नाम से है, लेकिन मेरे दादा के भाई के दो बेटे हैं जो ऑनलाइन, एक तरह से ऑनलाइन के माध्यम से खतियान अपने नाम से कर के लगान रसीद कटा रहे हैं, मेरे दादा का हिस्सा नहीं रहने दिए सर, तो मैं क्या करूं। देखें खतियान का जमीन है और उनके खतियान की प्रॉपर्टी है, तो खतियानी प्रॉपर्टी अगर खतियान में अगर सुधार की जरूरत है तो ये सुधार अब सिर्फ सिविल कोर्ट से होगा, है ना। इसमें आपको पुराना अगर जो भी दस्तावेज है उसकी जरूरत जो है वो पड़ सकती है। साथ में वंशावली के आधार पर आप अगर उस परिवार के उत्तराधिकारी हैं या आपके दादा भी उसी परिवार से बिलोंग करते हैं लेकिन उनका नाम दर्ज नहीं हुआ है, है ना, तो उसके लिए आप जो है कोर्ट में केस फाइल कर सकते हैं, उनका नाम दर्ज होगा, उसके लिए आदेश जारी होगा और अगर कोई लगान रसीद अपने नाम पर कटा लिया है वो सारा रद्द हो जाएगा और फिर आपके नाम, आपका जितना भी हिस्सा होगा, जितना भी शेयर होगा, मान लेते हैं जमीन है, ठीक है, अब इसमें तीन टुकड़ा है, तो इतना अगर आपका हिस्सा है तो ये आपके नाम पर जो है यहाँ पर आपके नाम पर है ना ये दर्ज हो जाएगा, नाम पर यहाँ पर जो है वो दर्ज हो जाएगा, ये आप समझ लें, ठीक है। अब सवाल है कि उन्नीस सौ बेरासी के पहले से कब्जा है, कैसे अपना अधिकार प्राप्त करें? ये करें उन्नीस सौ बेरासी के पूर्व से कब्जा है, कुछ खाली जमीन बर्तन जो है सुखाते हैं, गांव का दबंग व्यक्ति सरकारी जमीन बताकर ऐसा करने नहीं देता है, सिविल में मुकदमा चल रहा है, पुलिस के पास गए, थानेदार 107 116 का केस लगा दिया, हमारे दरवाजे वीडियो उसके दबंगई का है, जो भी है उसके दबंगई का है, सिविल में उसके खिलाफ क्या करें, जबकि 1970 के एक मुकदमा में नाम हमारा बता रहा सिविल कोर्ट का। देखें जो भी मामला है, आप पहले तो जमीन अगर मान लेते हैं, जमीन अगर अगर सरकारी है सरकारी है तो कोर्ट चले जाएं, कहीं भी चले जाएं, उस जमीन में। हाँ, एक होता है कि लंबे समय से हम कब्जे में हैं, ठीक है, हाँ, जरूरत पड़ने पर आपको एक जो है सरकार के द्वारा ही अधिकार दिया जा सकता है, बंदोबस्त किया जा सकता है, लेकिन सरकारी जमीन आपकी नहीं हो सकती है, ठीक है। आप दावा कर सकते हैं। रही बात यहां पर कि अगर आप उसमें जो है कोई जमीन है वो सरकारी बताया जा रहा है, अगर सही में वो सरकारी जमीन है, सरकार की जमीन है, तो सरकार भी उस पर एक्शन ले सकती है। अब यहां पर वो जमीन की सही जानकारी आपको प्राप्त करनी है कि वो जमीन, हाँ आपका लंबे समय से कब्जा है, किसी का सरकार की जमीन है, निजी जमीन है, आप भी सिविल कोर्ट में केस फाइल करके मालिकाना जो है एक तरह से यहाँ पर हक का दावा कर सकते हैं। हक का देखें, फैसला जो होना होगा वो बात की बात है, आप भी अपने मालिकाना हक का जो दावा है वो कोर्ट में कर सकते हैं, अपना पक्ष जो है वो रख सकते हैं, इसलिए कि ये आपकी जमीन लंबे समय से आप इसमें उपयोग कर रहे हैं, लंबे समय से इसमें आपका जो बर्तन सुखाने का कार्य है जो भी है वो आप कह सकते हैं कि आपने उन्नीस सौ बिरासी से अपने कब्जे में इसको रखा है, इस पे आप बर्तन सुखाए हैं और अब अब आपको जो है ग्रामीणों के द्वारा परेशान किया जा रहा है। यहाँ पर आपके पक्ष का गवाह भी होना चाहिए ताकि ये बात प्रूफ हो सके कि आप उन्नीस सौ बिरासी से उस जमीन पर कायम है। अब बात की बात है कि कोर्ट का फैसला किसके पक्ष में होता है, आपका कितना दस्तावेज जो है स्ट्रांग है, आपका पक्ष कितना स्ट्रांग है, उस पर डिपेंड करता है। सवाल है, बेटा ने खरीद लिया मां के नाम जमीन तो वापस कैसे प्राप्त करें? बहुत जगह ऐसा भी होता है, जमीन जब आप खरीदेंगे तो ये जमीन क्या किया है ना, एक तरह से बेटा बेटा ने क्या किया, मां के नाम, इस मां के नाम जो है नाम रजिस्ट्री करा लिया। तो अब आप समझ लें कि आप जो है पैसा लगाकर मां के नाम अगर आप जमीन खरीदे लिए, कल को वो उसको आप अपना जो है एक तरह से बताएंगे। अभी तो उस पर पूरा पूरा राइट किसका, मां का है। मां को आप दिए वो जमीन, मां को खरीद के वो जमीन दिए। अब आप क्या कर रहे हैं, अपना दावा पेश कर रहे हैं, है ना। आप अपना जो है एक तरह से, ठीक है, मां के द्वारा अगर वो संपत्ति बेचा जा रहा है, बेचा जा रहा है, ठीक है, मां जो है एक तरह से वो संपत्ति आपको अब नहीं दे रही है, आपको नहीं दे रही है रही है, तो उस सिचुएशन में आप केस फाइल कर सकते हैं कि ऐसे आपने सारा पैसा दिया, लेकिन प्रूफ देना पड़ेगा। जो भी आपने पैसा दिया सारा प्रूफ देना पड़ेगा, पैसे का प्रूफ वहां होना चाहिए। आपने खरीदा, कैसे पैसा लाया, कहां से पैसा लाया, कौन सा पैसा था, कितना पैसा आपने दिया, वो प्रूफ होना चाहिए। अगर ये प्रूफ अगर हो जाता है तो कहीं ना कहीं आप अगर माँ के द्वारा बेचा जा रहा है, नहीं दिया जा रहा है, तो उस पर रोक लगाया जा सकता है। लेकिन अगर देखें कोई संपत्ति आप माँ को दे दिए तो माँ को अभी तो फिलहाल माँ के नाम है, माँ उसको कुछ भी कर सकती है।
अब अगर ये सोच रहे हैं कि माँ के नाम से जो आपके नाम पर हो जाए, तो माँ अगर आपके एक तरह से आप अपने नाम पर ट्रांसफर ट्रांसफर कराएंगे और माँ के द्वारा अगर एनओसी दे दिया जाएगा तो आप अपने नाम पर उसको ट्रांसफर करवा सकते हैं, तो ये पॉसिबल है। या माँ से आप क्या कर सकते हैं, वसीयत जो है यहाँ पर लिखवा लें, या माँ से आप क्या कर सकते हैं, गिफ्ट डीड बनवा लें, तो जो भी कराना आप ये प्रक्रिया जो है वो कर सकते हैं। अब किसी व्यक्ति पर आपने केस कर दिया और कोर्ट केस का जवाब नहीं दे तो क्या होता है, देखें मान लेते हैं कोई भी मामला हो, जब आप ये मान लेते हैं आप क्या किए, केस आपने फाइल कर दिए, है ना, फाइल कर दिए। अब क्या होगा कि नोटिस जाएगा, नोटिस गया और नोटिस का जवाब जो है यहाँ पर जवाब नहीं दे रहा है, नहीं दे रहा है, तो क्या होगा उस केस में, जवाब दे नहीं रहा तो, तो एक बार नोटिस जो गया उसके बाद जो है मान लेते हैं फिर उसको डाक के द्वारा भेजा जाएगा, है ना, फिर इसके बाद जो है यहाँ पर उसको न्यूज पेपर के माध्यम से, है ना, पेपर के माध्यम से उसको, तो इसके बाद क्या होगा कि इसका अब गजट हो जाएगा, यानी अब जो है वो तो आया नहीं, अब आपके पक्ष में डायरेक्ट फैसला दे दिया जाएगा। तो नहीं अगर कोई जाता है कोर्ट में जवाब नहीं देता तो अपने पक्ष में फैसला ले ले, ठीक है। एक बार आपके पक्ष में वो डिग्री हो गया तो बाद में भी अगर वो नहीं आया एक टाइम पीरियड के या ऊपर अपील नहीं किया अपने टाइम पीरियड में, तो वो डिग्री पूरा आजीवन मान्य रहेगा, यानी वो कुछ भी कर ले उसको बदल नहीं सकता। उसको टाइम दिया गया लेकिन वो टाइम का उपयोग नहीं कर पाया, वो नोटिस का जवाब नहीं दिया। तो सारा प्रक्रिया करना, अगर कोर्ट से कोई केस कर दे उसका अगर जवाब नहीं देता तो बहुत ये समस्या वाली बात है। करें कि सर मेरे परदादा की जमीन है, कागज भी है, लेकिन जो यहाँ पर आ, मार्केटिंग यार्ड वालों ने, है ना, ने ली है और कोर्ट केस भी करा है लेकिन जवाब नहीं दे रहे, तो जवाब नहीं देने दीजिए। अगर आपके पक्ष में इसका फैसला हो जाएगा तो कल को जब जिस दिन आपके पास डिग्री आ जाएगा उस डिग्री के आधार पर प्रशासन को आदेश जो है ना, प्रशासन को पावर मिल जाएगा उसको खाली करवाने का, उसके पास तो कोई ऑप्शन बचेगा नहीं। किसी भी हालत में उसको जमीन खाली करनी पड़ेगी। क्यों खाली करनी पड़ेगी कि जमीन तो जब उसको कोर्ट में जो है केस फाइल किया गया तो वो तो उसका जवाब ही नहीं दे रहा है, वो उसका जवाब देने में सक्षम ही नहीं है, वो जवाब देना ही नहीं चाह रहा है, तो जवाब तो उसको किसी भी हालत में देना पड़ेगा। तो जब भी मामला, अगर किसी भी जमीन का मामला हो, संपत्ति का मामला हो, कोई अन्य मामला हो, और अगर आपको कोर्ट से नोटिस आ जाता है तो कोर्ट से अगर नोटिस आता है तो आपको जो है यहाँ पर जवाब उसका जरूर देना चाहिए, यानी आपको अपना पक्ष रखने जाना चाहिए। नहीं जाएंगे जो आप जो पार्टी आपके ऊपर केस फाइल किया है उसके पक्ष में एक तरफा फैसला हो जाएगा, है ना। पक्ष में क्या होगा, एक तरफा जो है यहाँ पर फैसला यहाँ पर हो जाएगा।
फैसला हो जाएगा। अब इसके बाद फैसला ये भी हो सकता है कि फैसला के बाद जो है आप चाहें तो उसके ऊपरी अदालत में अपील कर सकते हैं, ये आपके जो है आप ये कर सकते हैं, ये प्रक्रिया में जा सकता है। लेकिन आप एक जगह जो है आप चूक गए, आप हार गए, वहां पर आपके पक्ष में फैसला नहीं हुआ, तो इसलिए कहीं ना कहीं कोर्ट केस का मसला हो, कोर्ट से नोटिस आए तो जवाब जरूर देना चाहिए। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।